कैसे हैं आप? मैं गौरव स्वागत करता हूं आप सभी का आपके इस चैनल टीच एक्स्ट्रा के इस सेशन पे। आप में से बहुत सारे हमारे ऐसे मित्र हैं जो कहीं ना कहीं तेईस पच्चीस सेशन से बिलोंग करते हैं और उनके मन में एक प्रकार का जो डाउट चल रहा है, संदेह चल रहा है, जिस कारण से बहुत सारे मित्र परेशान हैं। आप लोग मुझे अक्सर कॉल करते हैं और सभी लोगों को एक ही प्रकार के तथ्य को समझाना फ़ोन पे बड़ा ही मुश्किल होता है। और इधर मैं हफ्ते भर से बीमार चल रहा था, जिस कारण से मैं रेगुलर आपकी क्लास भी नहीं ले पा रहा था और आपका ये जो डाउट था सो पूर्ण रूप से क्लियर नहीं हो रहा था। अभी आपके फॉर्म भरने में बहुत सारा समय अभी आपके पास में है, 20 से 25 दिन का आपके पास में समय है, परंतु आप में से जो भी हमारे ऐसे मित्र हैं जो 23-25 सेशन से बिलोंग करते हैं, चाहे वो डीएलएड कर रहे हो चाहे वो बीएड कर रहे हो, 23-25 सेशन का अर्थ होता है कि आप फर्स्ट ईयर से बिलोंग कर रहे हैं, अभी आपके फर्स्ट ईयर का एग्जाम नहीं हुआ है, क्या आप सीटेट के फॉर्म को फिल कर सकते हैं कि नहीं, ये आपके मन में एक संदेह है। मैं आपको अक्सर कहता हूं कि आप लोग फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, परंतु आप में से बहुत सारे ऐसे मित्रगण हैं जो किसी न किसी कॉलेज से बिलोंग करते हैं, कॉलेज में शिक्षक की बात सुनते हैं, या फिर अपने घर में चाचा का, मौसा का, भैया का, रिश्तेदारों का, दोस्तों का, अलग-अलग प्रकार के समूहों में हम लोग बिलोंग करते हैं। हमारे आसपास में अलग-अलग प्रकार के व्यक्ति होते हैं, सभी लोगों की विचारधारा, सभी लोगों की सोच अपनी अलग-अलग होती है, परंतु आपका जो यह मित्र है सो किसी प्रकार के कहे गए बातों पे एग्री नहीं करता हूं। जब तक मुझे कोई भी तथ्य दिखता नहीं है तब तक मैं कुछ भी कहना ही कहता ही नहीं हूं। सिंपल सा मेरा आंसर होता है कि नो आइडिया, जिसका मेरे पास में कोई जानकारी नहीं है, कोई आइडिया नहीं है, मैं एक लाइन में बोलता हूं कि भाई मुझे नहीं पता है। आपको गलत बताने से बेहतर है कि मैं आपको ये बोल दूं कि मुझे पता ही नहीं है, राइट। और मैं आपको अक्सर कहता हूं कि 23-25 सेशन वाले मित्र जो हैं सो फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, परंतु होता क्या है कि हम सभी लोग अपने भविष्य को लेकर चिंतित होते हैं, भविष्य में कहीं कोई परेशानी ना हो। अर्थात अभी जो आपका यह स्टेप है, आप शिक्षक बनने की तैयारी कर रहे हैं, अभी आप सभी लोग प्रशिक्षु हैं, आगे चलकर आप लोग BPSC का एग्जाम दीजिएगा, उसे आप पास कीजिएगा, फिर आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तो क्या उसमें आपका यह सीटेट वैलिड होगा कि नहीं होगा, इस पॉइंट पर आकर आप लोग के मन में एक डर हो जाता है। दूसरा आपका टेंशन क्या है कि जब आप फॉर्म फिलअप करने जाते हैं तो वहां पे 25 का ऑप्शन ही नहीं है, सिंपल आपका 24 लिखा हुआ है। एक और आपके मन में संदेह आता है, तो आइए उन तमाम बिंदुओं पे हम लोग चर्चा करेंगे और मैं आपको हर एक चीजों को तथ्य के साथ समझाने का प्रयास करूंगा। सर्वप्रथम आपकी जहां भी आस्था हो, जहां भी आपकी विश्वास हो, एक बार आप ईश्वर को याद करें कि हे ईश्वर, आप जहां भी हैं अपनी असीम कृपा हम सब पे बनाए रखें, ताकि आने वाले दिनों में हम सभी का परिणाम बेहतर नहीं बेहतरीन आए। यही ऊपर वाले से प्रार्थना करते हैं, क्योंकि आप सभी लोग हमारे साथ जुड़ चुके हैं।
CTET जुलाई की तैयारी करने में, अर्थात जो सीटेट का आपका एग्जाम होने वाला है सात जुलाई को, इसके लिए आप लोग की पढ़ाई ऑलरेडी स्टार्ट है और आप में से मैक्सिमम मित्र हमारे साथ में कनेक्टेड है, चाहे वो हमारा BASIC MATH का CLASS हो या फिर हमारा CTET CRACKER का CLASS हो। यहाँ पे आप लोग ऑलरेडी कनेक्ट होकर पढ़ाई कर रहे हैं, शाम में यूट्यूब पर पढ़ाई कर रहे हैं। परंतु जब तक इस प्रकार की समस्याएं, जब तक इस प्रकार की चीजें आपकी माइंड में रहेगी, आपके संज्ञान में रहेगा, आपको पढ़ने में आनंद नहीं आएगा। सबसे पहला आपके मन में जो प्रश्न है कि आपका तेईस पच्चीस सेशन है, क्या आप CTET के form को फिलअप कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, मैं अभी आपको बता रहा हूं। दूसरा आपके मन में संदेह है कि आगे चलकर BPSC में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं होगा। इस दो पॉइंट पर हम लोग चर्चा करेंगे, परंतु उससे पहले मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं कि अभी जो आप एग्जाम देने जा रहे हैं, किसका दीजिएगा? CTET का। तो CTET का एग्जाम देने के लिए जो भी इसका नियम होगा, जो भी इसका कानून होगा, न वह गौरव का हो सकता है और ना ही वह आपके किसी रिश्तेदार का हो सकता है और ना ही वह आपके कॉलेज के प्रिंसिपल का हो सकता है। जो भी इसका गाइडलाइन होगा, जो भी इसका नियम होगा, वो एनसीटीई पूरा डिसाइड करता है। एनसीटीई क्या होता है शायद आपको पता नहीं होगा, मैं अभी आपको समझा देता हूं। क्यों? क्योंकि जब आप CTET के ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कीजिएगा, क्या डाउनलोड कीजिएगा? जहां पे आपके सारे form के इंफॉर्मेशन होते हैं। देखिए ये आपके CTET JULY का क्या है, पूरा का पूरा इसके अंदर में इंफॉर्मेशन दिया हुआ है। इस इंफॉर्मेशन को आप में से मुझे लगता है कि मुश्किल से पांच परसेंट लोगों ने ही पढ़ा होगा। क्यों? क्योंकि हमारी आदत होती है, अक्सर हम लोग चीजों को आसपास में पूछते हैं, सर हमारा form भरना है, form भर ले, ए सर हम form भर ले, ए दोस्त form भर ले, भैया आप form भरे तो क्या हुआ। इस प्रकार का हम लोग का क्या एक प्रकार का व्यवहार है, हम लोग तथ्यों के तरफ चलते ही नहीं है। ये जो आपका इंफॉर्मेशन है सो आपके सात जुलाई के एग्जाम जो होगा उसके लिए आपका इंफॉर्मेशन है। इसको आप लोग भी CTET के वेबसाइट से डाउनलोड करके आप लोग भी अपने मोबाइल में पढ़ सकते हैं। मैं इस पॉइंट पे अक्सर आप लोगों को समझाता हूं, यही सेम प्रॉब्लम जो आपके सीनियर हैं बाईस चौबीस वाले हैं उनके साथ में था, यही सेम प्रॉब्लम इक्कीस तेईस वाले के साथ में था, यही सेम प्रॉब्लम बीस बाईस वाले के साथ में था। अर्थात मैं जो आपको तथ्य बता रहा हूं, मेरे साथ ऑलरेडी आपकी तरह छह सेशन ऑलरेडी पास आउट है, अभी कहीं ना कहीं वह जॉब कर रहे हैं, राइट। तो जो भी पॉइंट है वो आपके अनुभव के आधार पे है। जब इसमें आप नीचे की तरफ आइएगा और इसमें हम लोग चलते हैं, अर्थात आपके form वाले क्राइटेरिया में चलते हैं, तो वहां पे साफ-साफ क्या लिखा है सो पहले आइए पढ़ने का हम लोग प्रयास करते हैं। जैसे ही आप लोग यहाँ पर खोलिएगा आपका आ जाएगा एलिजिबिलिटी। चलिए हम लोग चलते हैं एलिजिबिलिटी की तरफ कि कहाँ पर हमारा दिया हुआ है, क्या नियम कानून है, क्या व्यवस्था है, उसकी तरफ डायरेक्ट हम लोग चलने का प्रयास करते हैं। आइए।
ये रहा आपका एलिजिबिलिटी, पॉइंट नंबर सिक्स है, यहाँ पे आपका एलिजिबिलिटी दिया हुआ है, राइट। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है कि the minimum qualification for appearing, क्या है आपका? The minimum qualification for appearing in the CTET. इसका अर्थ हुआ कि सीटेट के एग्जाम में आपको अगर बैठना है तो उसके लिए जो भी आपका मिनिमम क्वालिफिकेशन है वो किसके आधार पे है, तो are as notify by NCTE. NCTE जो आपका नियम कानून बताएगा उसी के आधार पे आपके सीटेट का नियम है। यही आपका सिंपल से यहाँ पे लाइन लिखा हुआ है, candidate are advise to visit the website of NCTE. यह आपका सीटेट वाला भी कह रहा है कि आप सभी विद्यार्थियों को मैं ये सलाह दे रहा हूं कि आप लोग प्लीज एनसीटीई के वेबसाइट को विजिट कीजिए, परंतु आपके पास में समय नहीं है। क्यों? क्योंकि आप लोग आसपास में पूछने का कार्य करते हैं। जब आप इसके वेबसाइट को विजिट कीजिएगा, अर्थात सीटेट ने क्या कहा कि जो आपका एनसीटीई का नियम होगा उसी नियम को हम लोग मानते हैं। जब इसके वेबसाइट को आप विजिट कीजिएगा तो वहां पे आपका एनसीटीई का क्या है, पूरा का पूरा गाइडलाइन है सीटेट के ऊपर में। ये आपको एक पीडीएफ मिलेगा एनसीटीई के वेबसाइट पे। एनसीटीई का मतलब होता है national council for teacher education, अर्थात राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद के नाम से हम लोग जानते हैं। ये हमारे भारत में, संपूर्ण भारत में, सिर्फ बिहार में नहीं, पूरे भारत में शिक्षक बनने के लिए क्या-क्या नियम है, क्या-क्या कानून है, इसके ऊपर में चर्चा करने का कार्य कौन करता है, तो एनसीटीई ही करता है। चार आठ दो हजार बाईस को ये वाला आपका नियम आया था। ये घटना शायद उत्तर प्रदेश शायद जिला का है, जहां पे अपियरिंग को लेकर एक आपका कोर्ट में केस चल रहा था, वहीं से आपके सारा कुछ क्लियर हुआ। जब इसके वेबसाइट पे आप विजिट कीजिएगा और इस पीडीएफ को आप लोग डाउनलोड कीजिएगा तो यहाँ पे आपको आना है पॉइंट नंबर टू में। कहाँ आना है? पॉइंट नंबर टू में आना है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि it is clear from the order passed by the Honourable Supreme Court of India that a candidate who has been admitted in any of TTC, TTC का मतलब क्या हुआ? टीचर ट्रेनिंग कोर्स कहते हैं हम लोग टीटीसी को। टीचर ट्रेनिंग कोर्स, चाहे आप बीएड कर रहे हो, चाहे आप डीएलएड कर रहे हो, चाहे अन्य राज्यों में अलग-अलग नाम से भी हम लोग जानते हैं, तो संपूर्ण कोर्स को इसने रख दिया टीचर ट्रेनिंग कोर्स के अंदर में। And undergoing the teacher training course can be said to be pursuing such teacher training course and a fair reading for cause five, अर्थात जो भी नियम हो, of the NCTE guidelines, a person who has been admitted in TTC and is pursuing he she can appear in the TET examination. TET का मतलब क्या हुआ? चाहे वो आपका सेंट्रल गवर्नमेंट ले, चाहे कहीं का भी, टेट का मतलब होता है टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट, जिसे आपका केंद्र सरकार लेता है। तो सेंट्रल गवर्नमेंट हुआ तो आगे में सी लग जाएगा, कोई अदर राज्य लेगा तो आगे में उस राज्य का नाम लग जाएगा, बस यही हुआ।
तो टेट के अंदर में ये कह रहा है कि ऐसे कोई भी विद्यार्थी अगर उन्होंने अपने टीचर ट्रेनिंग कोर्स में एडमिशन ले रखा है, यहाँ पे आपके फ़र्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का कोई चर्चा नहीं है, साफ़ साफ़ कह रहा है कि एडमिटेड और परसुइंग का मतलब क्या होता है? परसुइंग का आपका अर्थ होता है कि आपका कोई डीएलएड का कोर्स है या बीएड का आपका कोर्स है, उस कोर्स में जैसे ही आपका एडमिशन हो गया, मान लीजिए कि कल आपका एडमिशन हुआ और आज आपका क्या आ गया, सीटेट का नोटिफिकेशन आ गया, तो भी आप पात्र हैं इस सीटेट के फॉर्म को भरने के लिए। तो पहला जो आपका पॉइंट था कि क्या 23-25 सेशन वाले जो मित्र हैं हमारे, वो फॉर्म को भर सकते हैं? बिल्कुल यस, आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि सीटेट किसका गाइडलाइन फॉलो करता है? तो एनसीटीई के गाइडलाइन को फॉलो करता है। और एनसीटीई ने साफ-साफ कहा है कि ऐसे कोई विद्यार्थी, जैसा कि सुप्रीम कोर्ट का आदेश है, ऐसे कोई विद्यार्थी जिन्होंने एडमिशन ले रखा है, चाहे उनका एग्जामिनेशन हुआ हो या नहीं हुआ हो, उनका अगर एडमिशन हो चुका है तो टीईटी के एग्जामिनेशन के फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। अर्थात आपका सीटेट का जो भी डिग्री होगा, सर्टिफिकेट होगा, वो पूर्ण रूप से वैलिड होगा, 100% ये वैलिड होगा। ये किसकी बात हो रही है? तो सीटेट की बात हो रही है। अब हम लोग चलते हैं अपने पॉइंट की तरफ। अर्थात अब अपना अगला पॉइंट क्या था कि क्या बीपीएससी में कोई दिक्कत होगा क्या? तो आइए अब वहां पे चलते हैं। अब जैसे आप लोग सीटेट के एग्जामिनेशन को पास कर गए, अब आप क्या कीजिएगा, तो आप बीपीएससी के फॉर्म को भरिएगा। बीपीएससी का नियम क्या है, या तो आप सेकेंड ईयर में हो, जैसे कि अभी 22-24 सेशन वाले हैं, अगस्त में फॉर्म आएगा, तो सेकेंड ईयर वाले हो और आपका सीटेट क्लियर होना चाहिए। अब जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और वहां पे कोई शिक्षक आपको कहेंगे, अरे बुड़बक तुम तो 23-25 के फर्स्ट ईयर में सीटेट का एग्जाम पास कर गया, ये थोड़ी ना वैलिड है, तो आप उनको वहां पर दिखा सकते हैं कि मेरे मालिक ये एनसीटीई पूरे गाइडलाइन को बनाता है। और आप एक बात बताइए कि बिहार के बीपीएससी के विज्ञापन में ऐसा कहां पर लिखा हुआ है कि मैं प्रथम वर्ष से बिलोंग कर रहा हूं और प्रथम वर्ष में अगर मैंने सीटेट के एग्जामिनेशन को पास किया है तो वह हमारा वैध नहीं होगा। पूरे विज्ञापन को आप लोग पढ़िए बीपीएससी के वेबसाइट पे, ऐसा कहीं कोई चर्चा नहीं है। सिंपल सा चर्चा है कि आपका सीटेट क्वालिफाई होना चाहिए, जो भी बिहार के आपके अकॉर्डिंग है। तो सीटेट के नियम को कौन फॉलो करता है, अर्थात सीटेट नियम फॉलो करता है एनसीटीई का। एनसीटीई क्या कहता है कि अगर आपका एडमिशन हो रखा है, चाहे आपका एडमिशन का एक दिन हो, चाहे छह महीना हो, चाहे दो महीना हो, अगर आपने एग्जामिनेशन नहीं भी दिया है और आपका एडमिशन हो रखा है तो आप सीटेट के फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं।
बात रहा BPSC का, तो BPSC के form भरने का जब भी उसका विज्ञापन आता है वहां पे साफ साफ लिखा हुआ रहता है कि किसको form भरना है। उसे CTET क्वालिफाई से मतलब है, आपका डीएलएड हो बीएड हो, अगर आप सेकेंड ईयर में है, फाइनल ईयर में है, तो आप form को फिलअप कर सकते हैं। यही दो गो नियम चलता है हमारे BPSC में। इस प्रकार के तथ्यों से आप बचे। आसपास में जो भी आपकी समस्या है, जो भी आपके आसपास में आपके नजर में अनुभवी व्यक्ति हैं, उन व्यक्तियों से इस पॉइंट पर चर्चा करें। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आप मुझ पर आंख बंद करके विश्वास कीजिए, पर मैं आपको यह अवश्य कहूंगा कि लोग के सुने हुए बातों से ज्यादा अपने तथ्य पर विश्वास करें, अपने फैक्ट्स पर विश्वास करें, ताकि कल होकर जब आपको रोजगार से वंचित किया जाए तो उस केस में आप दिखा सके कि मैंने इस गाइडलाइन के अकॉर्डिंग काम किया है। आप कभी भी यह नहीं बोल सकते हैं कि फलना यूट्यूब चैनल पे गौरव ने एक बताया था, मैं उसके अकॉर्डिंग काम किया हूं, कभी नहीं। ये हमारा कोई साक्ष्य नहीं है, आप मेरे बात को कोर्ट में नहीं दिखा सकते हैं, परंतु जो आपका एनसीटीई के वेबसाइट पे अपलोड है डॉक्यूमेंट, उस डॉक्यूमेंट के आधार पे, वो सरकारी डॉक्यूमेंट है, उसे आप दिखाकर अपने रोजगार को आप वापस प्राप्त कर सकते हैं। तो अपने अधिकार को जानिए, तथ्यों को जानिए और लोगों द्वारा कहे गए विभिन्न प्रकार के बातों से बचे। आसपास के लोग 50 तरह के भ्रांतियों को फैलाते हैं। जिन्होंने CTET को क्वालिफाई कर लिया है उनके लिए कहना आसान है कि CTET बहुत आसान है, परंतु आप उनसे मिले जिन्होंने क्वालिफाई नहीं किया, वो क्या कहेंगे, अरे बड़ा दिक्कत है, पास नहीं करते, जबकि ऐसा परम सत्य नहीं है। हर कोई व्यक्ति की अपनी अपनी बौद्धिक क्षमता होती है। तो चीजों को सिर्फ सुने हुए बातों पर ध्यान न देकर तथ्य पर अगर आप ध्यान दीजिएगा तो सदैव आप विभिन्न प्रकार के मिथक से बचिएगा। आपके मन में जो एक भ्रम चल रहा है उस भ्रम से आप बचिएगा और तब जाकर आप स्वतंत्र रूप से पढ़ाई कर पाइएगा। तो बिल्कुल भी टेंशन न ले, जो भी हमारे 23-25 सेशन वाले मित्र हैं वो आराम से form भरें। और लास्ट में आपके मन में प्रश्न होगा कि गौरव जब मैं form भरने जाता हूं तो वहां पे अपीयरिंग पे क्लिक करने पे ऑप्शन में 2024 आता है, 25 नहीं आता है। यही सेम प्रॉब्लम पिछले वर्ष हो रहा था 22-24 वालों के साथ में, 23 का ऑप्शन आ रहा था परंतु 24 का ऑप्शन नहीं आ रहा था। यही सेम प्रॉब्लम 21-23 के वाले में साथ में हो रहा था, 22 का ऑप्शन आ रहा था, 23 का ऑप्शन ही नहीं आ रहा था। तो फिलहाल आपको अपीयरिंग पर क्लिक करके 24 को सेलेक्ट कर लेना है। ये शायद CTET वाले बाद में अपलोड करें या करेक्शन के समय में ऑप्शन दे तो भी आप सही कर सकते हैं, या अगर आपने 24 भी कर रखा है तो कोई दिक्कत नहीं है। क्यों? क्योंकि एनसीटीई आपको अलाउ करता है और वही चीज चलेगा जो एनसीटीई बोलेगा। हम और आप जो बोलेंगे उसका कोई मतलब नहीं है, कोई साक्ष्य नहीं है। एनसीटीई जो बोलेगा उसी को आपको मानना है। I hope आपको मेरी बात समझ में आई हो। अगर समझ में आया हो तो आइए जुड़िए साथ में, मिलकर हम लोग पढ़ाई करते हैं। किस चीज में? तो BASIC MATH और CTET क्रैकर में। ये तमाम फालतू चीजों से बच के रहें, ऐसे व्यक्तियों से बात करें जो आपको फैक्ट दिखाकर आपको समझा सके। ऐसे व्यक्तियों से बात न करें जो सिर्फ मुंह से बोलकर आपको समझाए। मुंह से बोले हुए चीजों का कोई महत्व नहीं है, कोई उसका प्रूफ नहीं है। तो हमेशा प्रमाणिक सामग्रियों के ऊपर में बात करें ताकि आपके पास में एक साक्ष्य हो, आपके पास में एक सबूत हो। I hope आपके मन की ये समस्याएं दूर हुई होंगी। अगर आपको मुझ पर विश्वास है तो form फिलअप करें, अगर विश्वास नहीं है तो वेल एंड गुड, जहां आपको विश्वास है वहां के सोच के आधार पर आप form को फिलअप न करें। ये आप पूर्ण रूप से स्वतंत्र हैं। कृपया मुझे अब कॉल करके यह मत पूछिएगा कि 23-25 सेशन से हूं मैं form भर सकता हूं, ये मुझे नहीं पता है। सिंपल सी बात है, मैं आपको कहूंगा I don't know, क्योंकि मैंने आपको हर कुछ समझा दिया। Thank you. मिलते हैं हम लोग शाम के CLASS में 6:30 बजे। Bye bye.